बॉलिवुड में ऐसी अभिनेत्रियों की लिस्ट बहुत लंबी है जो बिना शादी के ही मा बन चुकी है आज की इस वीडियो में हम आपको टॉब अभिनेत्रियों के बारे में बताने वाले हैं जो लिव इन रिलेशन्शिप में रहते हुए गर्भवती हो गई थी और ये बिना शादी के ही मा बनी है या शादी से पहले ही प्रेगनेंट हो गई थी और उसके बाद इन्होंने फटाफट से शादी कर ली इन में से कुछ के पार्टनर्स तो आज भी इनके साथ हैं तो कुछ इनसे अलग हो चुके हैं ट्विंकल खन्ना आपको बता दें कि ट्विंकल खन्ना भी अक्षे कुमार से शादी से पहले ही प्रेगनेंट हो गई थी अक्षे के साथ काफी समय तक डेट करने के बाद ट्विंकल ने उनसे शादी की और आज दोनों बेहत खुश हैं खबरों की माने तो ट्विंकल की मा डिंपल कपादिया ने ट्विंकल को अक्षे कुमार के साथ कुछ टाइम तक लिविन में रहने को कहा था कि तुम अक्षे के साथ रह कर देखो अगर तुम्हें एक साल बाद अक्षे पसंद आता है तो फिर तुम उससे शादी करना और इसी वजह से ही ट्विंकल शादी से पहले ही प्रेगनेंट हो गई थी गैब्रियाला डिमेट्रियेट्स अक्टर अर्जुन रामपाल की गर्लफ्रेंट और उनके बच्चे की मा गैब्रियाला एक मॉडल है अर्जुन रामपाल अपने इस रेलेशन्शिप को लेकर काफी स नताशा स्टानकोविक मशूर क्रिकेटर हार्दिक पांडिया की पतनी और अक्ट्रिस नताशा स्टानकोविक सोशल मीडिया पर काफी अक्टिव रहती है हार्दिक से शादी से पहले नताशा स्टानकोविक प्रेगनेंट हो गई थी जब ये बात हार्दिक को पता चली तो शादी कर ली फैंज उस समय तो कुछ वक्त के लिए हैरान ही रह गए थे और उस समय इन्हें काफी ट्रोल भी किया गया था कि शादी करते ही कुछी दिनों में नेहा दूप्या का बेबी बंप साफ तोर पर दिखाई देने लगा था श्री देवी के बारे में कहा जाता है कि वो शादी से पहले ही प्रेगनेंट हो गई थी श्री देवी ने कभी भी अपनी प्रेगनेंसी को छिपाया नहीं 1996 में उन्होंने बोनी कपूर से शादी की तो वो साथ महीने की प्रेगनेंट थी और शादी के चंद ही महीनों बाद जानवी कपूर को उन्होंने जन्म दिया शादी में देरी की वजह थी बोनी कपूर का पहले से शादी शुदा होना बोनी कपूर के शादी शुदा होने के बाद भी शुरी देवी ने अपनी प्रेगनेंसी को जारी रखने का बोल्ड फैसला लिया था और लोगों और समाज की परवाह ना करते हुए अपनी बच्ची को जन्म दिया सारिका कमल हसन और सारिका के प्यार के किस्ते काफी पॉपिलर थे लेकिन कमल पहले से शादी शुदा थे और वहीं सारिका पर कमल का घर तोड़ने और दूसरी ओरत की तोहमत लग रही थी सारिका ने अपने और कमल हसन के प्यार की निशानी को बिना शादी के दुनिया में लाने का फैसला किया और शुरूती हसन को जन्म दिया लेकिन इतना ही नहीं सारिका और कमल हसन ने अपनी दूसरी बेटी के जन्म के बाद शादी की थी लेकिन कमल और सारिका का रिष्टा भी बहुत ज्यादा नहीं टिक पाया और वो तूट गया और आज सारिका और कमल हसन का तलहाख हो चुका है कौनकना सेन माना जाता है कि कौनकना सेन भी शादी से पहले ही प्रेगनन्ट थी क्योंकि उनकी शादी सितंबर 2010 में हुई थी और उन्होंने बेटे को जन्म मार्च 2011 में दिया हालकि रनबीर, शौरी और कौनकना अब अलग हो चुके हैं लेकिन दोनों के प्यार और शादी और शादी के बाद जल्द ही प्रेगनन्सी की खबरों ने खूब चलचाए बटोरी थी महिमा चौधरी महिमा चौधरी की जल्द बाजी में की गई शादी किसी को समझ नहीं आई थी लेकिन जब शादी के बाद जल्द ही उन्होंने बच्चे को जन्म दिया तब सब को समझ आया कि महिमा चौधरी शादी से पहले ही प्रेगनन्ट थी और इसलिए उन्होंने जल्द बाजी में बॉबी मुखर जी से शादी की थी, अमरता अरोडा, जल्दबाजी में की गई शादियां अक्सर सुर्खियां बटोरती हैं, और ऐसी ही एक शादी थी मलाइका अरोडा की छोटी बहन अमरता अरोडा की, शादी के फॉरण बाद अपने प्रेगनेंट होने की खबर देने के सब को इस जल्दबाजी का पता चला था, कि अमरता दरसल शादी से पहले ही प्रेगनेंट थी, सलीना जेटली, सलीना ने दुबाई बेस्ट होटेलियर से जल्दबाजी में शादी की थी, और शादी के तुरंद बाद उन्होंने अपने प्रेगनेंट होने की खबर दी, क् ही बॉलिवर्ड इंडस्ट्री से जुड़ी और भी ऐसी ही चटपटी और मसालेदार खबरें जानने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें